naatu naatu ने ऑस्कर में अवार्ड तो जीत लिया, लेकिन कई लोगों के जहन में यही सवाल है कि भाई आखिर क्यों रामचरण और जूनियर एनटीआर ने वहां पर परफॉर्मेंस नहीं दी। इस सवाल का जवाब खुद रामचरण ने सामने आकर दिया। वहीं कल देर शाम को उनकी तस-, उनकी कुछ तस्वीरें, अ, उनके पिता के साथ में, चिरंजीवी के साथ में, रामचरण की अमित शाह जी के साथ में भी वायरल हुई। इन तस्वीरों के ऊपर भी लोगों की अच्छी खासी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। तो पहले जरा जान लेते हैं कि आखिर naatu naatu पर डांस क्यों नहीं किया रामचरण ने, और फिर देखेंगे अमित शाह की तस्वीर के ऊपर पब्लिक का क्या कहना है। Oscars 2023 में rrr की धूम रही। अवार्ड जीतने से लेकर स्टेज पर इस एनर्जेटिक गाने के परफॉर्मेंस तक ने दोनों ने सभी का दिल जीत लिया। भारतीयों के लिए ये पल काफी गौरव और खुशी का पल था, लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी सभी की एक दिली ख्वाहिश थी जो अधूरी रह गई। दरअसल फैंस चाहते थे कि rrr के अभिनेता रामचरण और जूनियर एनटीआर खुद स्टेज पर naatu naatu पर परफॉर्मेंस दें, लेकिन ऐसा हो ना सका। इस बात पर अभी तक फिल्म की स्टार कास्ट ने चुप्पी साधी हुई थी। हालांकि अब रामचरण इस बात को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी है। ऑस्कर इवेंट से लौटने के वक्त एक इंटरव्यू में रामचरण ने कहा कि वो ऑस्कर के पंचानवे संस्करण में naatu naatu पर परफॉर्म करना चाहते थे। उन्होंने कहा कि डांस ग्रुप ने शानदार परफॉर्मेंस दी थी, मैं वहां परफॉर्म करने के लिए पूरी तरह से तैयार था, लेकिन उनका कॉल ही नहीं आया। पता नहीं क्यों, लेकिन नहीं आया। हालांकि मैं ये कह सकता हूं कि जिस ग्रुप ने वहां परफॉर्मेंस दिया वे शानदार थे और उन्होंने हमसे बेहतर ही काम किया। अभिनेता आगे बोले कि मैंने कई बार और कई चरणों में इसे किया, अब ये हमारे ऊपर है कि हम आराम करें और शो का आनंद लें और किसी और को भारत के लिए प्रदर्शन करने दें। मुझे लगता है कि ये अब हमारा गाना नहीं है, ये पूरे भारत का गाना बन चुका है। वे लोग हैं जिन्होंने हमें ऑस्कर के कारपेट पर चलने का मौका दिया है। आपको बता दें कि एस एस राजमौली निर्देशित पीरियड एक्शन ड्रामा फिल्म में naatu naatu को मूल रूप से रामचरण और जूनियर एनटीआर के ऊपर फिल्माया गया था। इस गाने ने सिर्फ देश भर में नहीं बल्कि दुनिया भर में आग लगा दी और कई लोग इसके फैन बन चुके हैं। तो ऐसे में जाहिर सी बात है भाई, राम, रामचरण जब naatu naatu पर डांस नहीं किया तो हर किसी की नज़र इसी के ऊपर चली गई, भाई आखिर ऐसा क्यों हुआ है। इसके ठीक बाद में देर शाम को अमित शाह जी के हैंडल से कुछ तस्वीरें पोस्ट होती हैं। इन तस्वीरों में वो रामचरण के साथ देखे गए। इन तस्वीरों के साथ उन्होंने लिखा कि भाई रामचरण और उनके पिता चिरंजीवी के मिल से मिलकर काफ़ी खुशी हुई। साथ ही साथ उन्होंने बधाई भी दी कि किस प्रकार से साउथ इंडियन इंडस्ट्री जो है वो भारत की इकोनॉमी और भारत के कल्चर को काफ़ी अच्छे से बढ़ा रही है। उन्होंने खुशी भी जताई कि भाई इन दोनों से मिलकर काफ़ी खुशी हुई। अब ये जो मीटिंग है, ये मीटिंग भी कई लोगों को पसंद नहीं आई। देखिए, लिबरल लोगों को वैसे भी अच्छा नहीं लगता कि साउथ के जो स्टार हैं वो किसी भी तरीके से जाकर भाजपा के नेताओं से मिलें या उनके साथ मिलकर बात करें। पर ठीक है, अब तो मामला निकल चुका है, अब बात सामने आ चुकी है, अब ये लोग क्या बोलेंगे। मेरे स्टूडियो में फिलहाल इतना ही। आप लोगों का इस पूरे मामले के बारे में क्या कहना है कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।